लो बच्चों जोशी कृष्णा सिद्धीन डिवी द्याले ओनलाइन क्लासिस में आपका स्वागत है तो सैकिंड क्लास के बच्चों हमको रिवीजन लेना है तो इसलिए हम लोग शुरू से कर रहे हैं अपने एक्जाम आने वाले हैं तो सबसे पहले तारिक डालके हमको सूच न डालनी है क्या डालनी है मुलाक्षर देखकर शब्द लिखो क्या है मुलाक्षर देखकर शब्द लिखो यहाँ पर मैंने कुछ मुलाक्षर लिखे हुए है लिखा हुआ है बिटा उसके बाद यह मुलाक्षर है तो हमको इसके शब्द लिखने कैसे लिखने बिटा जैसे आ से अनार तो यहां लिखा हुआ है अनार क से कबूतर आ से आम अंग से अंगूर ग से गमला इसे इमली उसे उन एसे एडी अउसे औरत इसे इ ठीक है बेटा यह अपने शब्द हो गए और जो बागी के यह शब्द है बेटा यह आपको अपने आप लिखने है मैंने दस शब्द आपको समझा दिये बागी के शब्द आपको अपनी कॉपी में CW में और HW में दोनों में एक एक बार लिखने है सुन्दर सुन्दर अक्षरों में तो पहले तारिक डालेंगे फिर अपनी सुचना डालेंगे फिर हमको यह लिखना है ठीक है चलो एक बार जो मैंने शब्द लिखे है वो आपको मैं समझा देती हूँ कैसे करना है जैसे ऐसे एनक ऐसे एनक होती है न बिटा फिर ओसे क्या होता है जल्दी बोलो ओसे ओखली खासे खरगोश घासे घर चासे चमच जासे जाहाच बोलो अभी फिर जल्दी जल्दी चासे चाता ठासे ठठेरा जासे जंडा या जड़ना भी लिख सकते हो तासे तमाटर धासे धकन धासे डम्रू धासे धर्माज धासे धनुश धासे तर्बूच नासे नाल लिखाए बेटा उसी तरह या पे लिखना है हमको खासे हाल त्रासे त्रशूर शासे शत्रिया शासे शटकोण शासे शलगन शासे सपेरा फासे फाल बासे बकरी मासे मचली यासे यग्य भासे भालू पासे पतं ठीक है पेटा जो शब्द मैंने नहीं लिखे हैं उसको आपको CW में और HW में सुन्दर सुन्दर अक्षरों में करने रहेंगे और उसके साथ साथ एक्जाम की भी तैयारी करनी रहेगी ये सब आपके एक्जाम में आ सकता है इसलिए दियान से सीरियस होके हमको अपनी पढ़ाई लेनी रहेगी ठीक है पेटा चलो तो आज का जो हमने सीखा है आज हमने क्या सीखा है मुलाक्षर देखके शब्द लिखने सीखे है ठीक है आज हम लोग ये सीखते है फिर आगे की पढ़ाई का हम लोग आगे करेंगे आपने नेक्स्ट वीडियो में इसलिए लो सुन्दर सुन्दर आप लोग कर लेना और जो भी कोई प्रोब्लम हो वो आप लोग मुझसे आके पूस सकते हो ठीक है चलो आज के लिए इदिनाई बच्चों जेशे कृष्णा बाई